हाई, क्या आप बिलीव करेंगे कि सिगरेट वेस्ट से भी कुछ यूसफल बन सकता है? लेट सी हाओ, एक साल में अराउंड 4.5 ट्रिलियन सिगरेट बट्स टम की जाती हैं, मेकिं इट दे मोस्ट लिटर्ड आइटम अन दे अर्थ. बिना ये सोचे समझे कि इस लेफ्ट ओवर का क्या होगा? बट दो यू नो, इस छोटे से सिगरेट बट को डीकम्पोज होने में 10 साल लग जाते हैं. त्स राइट, 10 एर्ज. आपने कभी नहीं सोचा, राइट? बट देन समबडी डिट थिंक अबाउट इट. नमन गुपता ने इस प्रॉब्लम के बारे में ना ही सिर्फ सोचा, बट उससे सॉल्व करने की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई. नमन ने सिगरेट बट को रीसाइकल करके उसके यूसफुल प्रोड़क्ट बनाने का सोचा, पर यह अतना आसान नहीं था. सिगरेट बट को कलेक्ट करना खुद में एक टास्ट था. तो नमन ने सबसे पहले डिजाइन किया ये, ये है वेल्यू बिन्स. जो सिगरेट बेंडर को प्रोवाइट किया गए, जिसमें सिगरेट बट कलेक्ट हो सके. So rather than throwing सिगरेट बट्स like this, people started to use value bin like this. And this is how code effort became India's first cigarette waste management and recycling firm. फिर इस cigarette waste को दो पार्ट में डिवाइट किया गया, paper and fiber. पेपर को grind करके उसमें organic binder mix किया गया और बनाएगा गे जिए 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 बॉस्केटो रेपलेंट्स. All you have to do is just burn it and see the effect. पर fiber अभी भी toxic था और usable नहीं था. काफी research के बाद, he finally discovered a chemical जिससे फाइबर की toxicity खतम हो सके. And he got it tested in a lab. फिर इस फाइबर को stuff करके attractive products बनाएगा हैं. Like pillows, cushions, e-chains, etc. जो हमारे दिमाग में अभी और ideas हैं जैसे air purification system या i-frames बनाने का. ये दो-तीन byproducts जो हैं वो launch करें जिससे ये जो cigarette waste है, इसको और ज़ादा अच्छे वे में recycle करके इसके और uses निकाले जाएं. अभी तक नमन गुपता ने around 250 million cigarette butts को recycle किया है. What a journey it is, right? हम कभी-kभी problem को discuss करने में इतने जादा busy हो जाते हैं कि हम solution के बारे में सोचना ही बंद कर देते हैं. हमें लगता है हमारे एक छोटे से step से क्या ही होगा. बट नमन गुपता जैसे लोग इस छोटे से step को उठाते हैं और दुनिया बदलने की सोचते हैं. So, let's appreciate his work by sharing this video and spreading this inspiring story to the world. Also, it is very important to make this clear, neither Naman nor me are promoting the use of cigarette. But as it is the most littered item on the earth, we should recycle it. So, अगर आपके पास cigarette waste है, या आप cigarette waste से रिसाइकल हुए कुछ प्रोडुक्स खरीदना चाहते हैं, So, here are the contact details of Naman Gupta. I am on a mission to share stories of real life heroes who are working every single day to make our world a better place. So, please like, share and subscribe to my channel so that you can see more inspiring stories like this. See you next week.